दो दोस्तों ने आपस में मिलकर शराब पी। थोड़ी देर बाद किसी बात को लेकर दोनों में विवाद मचा, जिसके चलते आरोपी राकेश ने अपने दोस्त मुनिंद्र पर चाकू से हमला बोल दिया। घटना की शिकायत कपिलनगर पुलिस थाने में दर्ज की गई है। मामूली विवाद में मित्र ने चाकू घोंप दिया। जी हां, कपिलनगर थाने में गुरुवार को आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। मानव नगर निवासी मुनिंद्र पापेश्वर मेश्राम और राकेश बागड़े आवली नगर निवासी बताए जा रहे हैं। बताया जाता है कि राकेश और मुनिंद्र के घर आया और उसे शेंडे नगर स्थित गार्डन के पास लेकर गया। वहां पर दोनों ने जमकर शराब पी। इसी दौरान किसी बात को लेकर दोनों में विवाद हो गया और तैश में आकर राकेश ने मुनिंद्र पर चाकू से हमला कर उसे जान से मारने का प्रयास किया। गंभीर घायल मुनिंद्र को मेयो अस्पताल में भर्ती कराया गया। पापेश्वर की शिकायत पर राकेश के खिलाफ मामला दर्ज किया गया।
यामधला जो जखमी आहे मुनिंद्र पपेश्वर मेश्राम, वय छत्तीस वर्ष, राहणार मानवनगर कपिलनगर हद्दीमध्ये, हा आणि आरोपी जो आहे राकेश बागडे, हे दोघं मित्र आहेत. राकेश बागडे आरोपी हा त्याच्या घरी गेला आणि ते दोघंही मिळून शेंडेनगर गार्डनजवळ आलेत. दोघांनी दारू प्यायली. दारू प्यायल्यानंतर त्यांच्यामध्ये आरोपीचं म्हणणं असं होतं की तू माझी इकडे तिकडे म्हणजे बदनामी का करतो किंवा इकडे तिकडे सांगत का फिरतो, या क्षुल्लक कारणावरून दोघांमध्ये भांडण झालं, वाद झाला आणि आरोपीने त्याच वेळेला चाकू हे करून त्याला मारहाण केलेली आहे. चाकू त्याच्या पोटामध्ये हे केलेला खुपसलेला आहे. आरोपी जो आहे हा घटनास्थळावरून पळून गेला आणि त्यानंतर जो जखमी आहे जखमी घरी गेला आणि त्याच्यानंतर तो पोलीस स्टेशनला येऊन तक्रार दिली. आता सध्या तो मेयो हॉस्पिटलमध्ये उपचार करत आहे, भरतीच आहे.
गौरतलब रहे कि इन दिनों nagpur शहर में मामूली विवाद में आए दिन इस तरह के हादसे होते रहते हैं। जरूरत है पुलिस को भी इस मामले में सख्त कदम उठाने की। INBCN news के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भरद्वाज के साथ संजय मीरे, INBCN news nagpur.